Samajwadi Party प्रमुख अखिलेश यादव ने मध्य प्रदेश के जबलपुर पहुंचकर एक परिवार से मुलाकात की। उसके बाद उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जो लोग भगवान श्री राम के नाम पर प्रचार कर रहे हैं, उन्हें समझना चाहिए कि देश संविधान से चलेगा, तभी यहाँ राम राज्य आ सकता है। अखिलेश यादव ने इंडिया गठबंधन में सीटों के बंटवारे के साथ साथ बहुजन समाज पार्टी के शामिल होने या ना होने को लेकर भी बड़ी बात कही।
बहुत ही पुराना और यादगार समय गुजरा है। जो हमारे संविधान की आत्मा है, प्रेम्बल प्रेम्बल से लेकर के आखिरी पेजों तक देखेंगे तो उन पेजों पर राम मनोहर लिखा हुआ दिखेगा। और यूँ कहें हम कि संविधान की आत्मा में राम हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में दिखाई देते हैं। आज ज़रूरत है कि कॉन्स्टिट्यूशन पे देश चले और जो कॉन्स्टिट्यूशन में अधिकार दिए गए हैं, जो वर्षों से जिन लोगों को हक और सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाया। हमें उम्मीद है कि आने वाले समय में लोग जागरूक होंगे, हमारे संविधान को और गहराई से समझेंगे। एक ऐसे परिवार से मिलने का मौका मिला जिस परिवार के घर पर इतिहास छिपा हुआ है। देश के बड़े-बड़े महापुरुष लोग यहाँ आए और उनका संबंध रहा यहाँ से। और मैं खुद इस जानकारी के लिए नया हूँ कि हर पेज पर राम मनोहर लिखा हुआ दिखाई देता है। शायद देश जानेगा ये बात कि कॉन्स्टिट्यूशन हमारे लिए कितना ज़रूरी है और उससे दिए हुए अधिकारों के बारे में समझना कितनी ज़रूरी है।
नजर आएगा ही।
Samajwadi Party और कांग्रेस की आज चर्चा है। इंडिया गठबंधन में कौन कितने सीटों पर लड़ेगा, मुझे भरोसा है कि सीटों का बंटवारा ठीक होगा। Samajwadi Party और कांग्रेस और हमारे सहयोगी दल सब मिलकर के उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को हराएंगे। बाईस जनवरी दिन अच्छा है और हमें उम्मीद है कि जो लोग इतना प्रचार कर रहे हैं वो कम से कम राम राज्य क्या है, राम राज्य के बारे में सोचेंगे और राम राज्य वही माना जाएगा जो संविधान और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से चलेगा, वही हमारा राम राज्य।